जय हिंद दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं सभी परीक्षा में tukka kaise lagaye। या Board Exam दे रहे हो तो, या आप कंपटीशन के एग्ज़ाम दे रहे हो तो, क्लास टेंथ में हो तो, या क्लास ट्वेल्थ में हो तो, सभी के लिए 100% ये अप्लाई हो जाएगा। सबसे पहले आपको पॉइंट मैं जो बता रहा हूँ उसे ध्यान से सुनना। सबसे पहले आपको काम क्या करना है, किसी भी एग्ज़ाम में बैठने से पहले आपके पास कोई भी एग्ज़ाम हो, आपके पास एक ब्लैक पेन होना अनिवार्य है, दूसरा एक नीला पेन होना अनिवार्य है, क्योंकि इसी दोनों पेन से आपका जो है एग्ज़ाम होता है। ब्लैक पेन और नीला पेन, यानी कि काला और नीला पेन आपके पास होना अनिवार्य है। साथ ही साथ आपके पास एक पेंसिल होना चाहिए और एक रबर होना चाहिए और एक कटर होना चाहिए, तब जा कर के आपका एग्ज़ाम जो है ना 100% Apply हो जाएगा। कहीं भी आप पढ़ाई कर रहे हो, किसी भी चीज़ की तैयारी कर रहे हो, ये चार चीज़ जो है ना आपको लेकर के ही जानी है, तभी जा कर के आपको जो है एग्ज़ाम में 100% पूरा नंबर प्राप्त कर पाओगे। ये सब चीज़, क्योंकि ये सब कोई ले नहीं जाता है। और आपको लगता होगा कि सर आप तो पढ़ा रहे हो मतलब कलर कर करके, मतलब कि इस प्रकार से हेडिंग टू हेडिंग कलर, मैं इसलिए करता हूँ क्योंकि जो हाईलाइट की वजह से आप लोगों को देखने में कोई दिक्कत नहीं होगा। ठीक है, वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। और स्टार्ट करने से पहले एक बात बताना चाहता हूँ, अभी आप अभी हमारे चैनल पर नए हो तो जल्दी से जा कर के क्या करना, सब्सक्राइब कर लेना, देन एक छोटा सा काम करना, लाइक कर देना और एक प्यारा सा कमेंट कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर देना, जिससे कि क्या है कि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिलेंगे फ्रेंड। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड, सबसे पहले तो आपको ये चीज़ ध्यान में रखना है, जैसे कि tukka kaise laye। तो देखिए तुक्का जब ही फिट होगा जब आप पढ़ाई करके जाओगे। यदि आप पढ़ करके जाते हो और तेज स्टूडेंट हो तो आपको जो है ना तुक्का लगाने में कोई दिक्कत नहीं होगा और आप जो है 100% पूरा अटेंड कर पाओगे सभी क्वेश्चन को। सबसे पहले देखिए रूल नंबर एक, नियम नंबर एक देखिए, तेज स्टूडेंट्स हमेशा एग्जाम देने के बाद एक बात जरूर कहता है, मतलब कि काश मैंने 5 क्वेश्चन तुक्का लगा देते तो एग्जाम क्लियर हो जाता। हर एक एग्जाम में बैठते हैं, तेज स्टूडेंट हो या कमज़ोर स्टूडेंट हो, हर कोई यही चाहता है काश मैंने तुक्का लगा दिया होता 5 क्वेश्चन तो मैं जो है एग्जाम को क्लियर कर गया होता, यानी कर दिया होता। तो देखिए फ्रेंड, सबसे पहले तो आपको मैं बता देता हूँ, तेज विद्यार्थी यानी कि जो तेज मतलब कि बहुत तेज होता है, 80% वो जो है पूरा पढ़ाई करके जाता है एग्जाम देने के लिए। और जो कमज़ोर विद्यार्थी होता है, जो बिल्कुल भी नहीं पढ़ता, यानी शून्य रहता है, कुछ पढ़ता नहीं है और तुक्के के भरोसे बैठे रहता है। तो देखिए तुक्का जहाँ फिट होगा, जहाँ अगर आप पढ़ के जाते हो ना, तभी जाकर के आप तुक्का भी फिट कर पाओगे। मान लीजिए जो कमज़ोर विद्यार्थी बिल्कुल नहीं पढ़ता है उसके लिए भी मैं लास्ट में बताऊंगा कि तुक्का कैसे फिट करना है। लेकिन ये सिर्फ तेज स्टूडेंट के लिए जो पढ़ करके एग्जाम क्लियर करने जाता है लेकिन उसका क्लियर नहीं हो पाता है। यदि 10% यानी 10 क्वेश्चन छूट गया या 5 क्वेश्चन छूट गया या 20 क्वेश्चन उसका जो है परसेंट के हिसाब से कुछ क्वेश्चन जो है उनका छूट जाता है, वहाँ पर वो तुक्का लगाते नहीं है और निगेटिव मार्किंग वगैरह रहता है, किसी किसी एग्जाम में निगेटिव मार्किंग नहीं रहता है। तो आपको जो है सारा कुछ मैं इस वीडियो में अच्छे तरीके से बता रहा हूँ, ध्यान से देखोगे तभी जा कर के आपको समझ में आएगा। देखिए सबसे पहले तो तेज विद्यार्थी जो होता है 80% यानी पूरा वो अपनी तरफ से मेहनत करके जाता है और वहाँ पर तुक्का भी लगाता है ना, तो वो सही लगा देता है। लेकिन जो जीरो यानी कि जो कमज़ोर स्टूडेंट है वहाँ पर क्या है, जीरो कुछ नहीं याद किया, वो क्या करेगा, क्रम वाइज से अभी लगा दिया, मतलब ए कभी लगा देगा बी, कभी लगा देगा सी, कभी ए, इस प्रकार से तुक्का फिट करके आ जाता है। लेकिन इनका क्या है, इनका जो है जीरो मार्क्स आ जाता है निगेटिव मार्किंग में, और इनका क्या होता है, इनका फुल में से फुल मार्क्स आ जाता है। ठीक है, तो देखिए अच्छे तरीके से मैं इसके बारे में समझाऊंगा। इससे पहले एक चीज़ देखिए, ध्यान से देखोगे तभी जाकर के आपको समझ में आएगा, और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, नहीं तो आप लोग कहोगे कि सर कुछ समझ में नहीं आया। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, तभी जाकर के आपको समझ में आएगा। देखिए फ्रेंड, सबसे पहले तो आपको ये एक चीज़ मैं बता देता हूँ, ये Board Exam में जितने भी सभी प्रश्न आते हैं, सभी परीक्षाएं जो होती है, Board Exam का हो या जीके जीएस मतलब कि कंपटीशन के एग्जाम हो, सभी में इसी प्रकार के निगेटिव मार्किंग वाला क्वेश्चन आ जाता है। किसी किसी में निगेटिव मार्किंग नहीं मिलेगा, लेकिन अदरवाइज सब में मिल जाता है। अगर क्लास टेंथ में हो तो भी ये काम करना और क्लास ट्वेल्थ में हो तो भी ये काम करना, 100% जो है ना अप्लाई हो जाएगा। लेकिन आपको तुक्का कैसे लगाना है ये ध्यान से लगाना, क्योंकि अगर आप पढ़ के जाते हो तभी तुक्का लगा सकते हो, अदरवाइज आप तुक्का आपका काम नहीं करेगा। तो देखिए सबसे पहले तो नोट देखिए, आपको या तो एग्जाम जो होता है ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा, लेकिन क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के लिए केवल और केवल ऑफलाइन एग्जाम होगा। लेकिन सीबीटी एग्जाम जो कि जीके जीएस कंपटीशन की तैयारी करते हैं उनके लिए ऑनलाइन एग्जाम होगा। ठीक है, अच्छे से समझ में आ गया। इसके बाद देखिए कैसे तुक्का लगा सकते हैं, यानी कि आप लोग कैसे तुक्का लगाओगे जो कि पूरे पूरे नंबर आपको प्राप्त हो जाएगा, 100% पूरे नंबर आपको अच्छे तरीके से प्राप्त हो जाएगा। तो देखिए सबसे पहले तो ऑल क्वेश्चन, जितने भी क्वेश्चन हैं, मान लीजिए अगर आपके एग्जाम में 100 नंबर का पेपर हो रहा है, ठीक है, 100 नंबर का पेपर हुआ, 100 नंबर में से मान लीजिए 25% आपने ये दे दिया ए को, 25% आपने बी को, 25% आपने सी को और 25% आपने डी को दे दिया। और मान लीजिए 100 में से 25 25 करेंगे तो 25 चौका 100, 100% पूरा अटेंड कर सकते हो। तो कैसे आएगा प्रश्न, देखिए ये तो था हमारा सीबीटी के लिए। इसके बाद जो कंपटीशन के एग्जाम करते हैं उसके लिए 25-25%, और अगर आप क्लास टेंथ में हो, आपके एग्जाम में बहुविकल्पीय प्रश्न 20 प्रश्न पूछे जाएंगे, कुल 20 प्रश्न। 20 प्रश्न में से आपने जो है कैसे करना है, मान लीजिए चार चार परसेंट इसको दे दिया ए को, चार परसेंट दे दिया इसको बी को, और चार परसेंट दे दिया इसको, चार परसेंट दे दिया हमने डी को, मतलब सभी को हमने क्या करा, चार चार परसेंट दे दिया। तो देखिए चार चार के हिसाब से मतलब बीस नंबर ने आपका क्लियर हो जाएगा, बीस परसेंट आपका क्लियर हो जाएगा। लेकिन आपको करना क्या है, जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ ध्यान से देखोगे तभी जा करके आपको समझ में आएगा, अन्यथा समझ में नहीं आएगा। देखिए फ्रेंड, सौ परसेंट पूरा अप्लाई होगा ये प्रश्न। आपको करना क्या है, जैसे मैंने यहाँ पर लिख लिया चार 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 परसेंट आ जाएगा क्लास टेंथ और ट्वेल्थ में, या देखिए सिर्फ क्लास टेंथ के लिए बता रहा हूँ, क्लास ट्वेल्थ में तो आपको जो है मतलब कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ अपने हिसाब से वो पाँच पाँच प्रश्न पूछे जाते हैं हर एक बहुविकल्प के लिए, लेकिन सभी के लिए ये अप्लाई करेगा। सीबीटी एग्जाम दे रहा है उसके लिए भी, क्लास टेंथ में उसके लिए भी, क्लास ट्वेल्थ में उसके लिए भी, मतलब कि ओ एम आर बेस जितने भी एग्जाम होते हैं वो सभी के लिए ये अप्ल-, मतलब अप्ले, अप्लाई कर सकता है। लेकिन करने कैसे है वो ध्यान से देखना। देखो इसमें मैंने लिखा है जिसने कुछ नहीं बना रहा है, मतलब जिसने कुछ नहीं पढ़ा है, वो भगवान के भरोसे बैठा हुआ है, वो भी तुक्का लगा करके अच्छे तरीके से पास हो जाएगा, ठीक। लेकिन करना क्या है वो ध्यान से देखना। ये देखिए क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ दोनों के लिए बेस्ट है। यहाँ पर मैंने लिखा है Hindi, English, math, science, SST, इन सभी प्रश्न में बीस नंबर के बहुविकल्पी प्रश्न पूछे जाते हैं। बीस नंबर के सिर्फ टेंथ के लिए बता रहा हूँ, क्लास ट्वेल्थ में केवल और केवल एक सब्जेक्ट का पांच बहुविकल्प पूछे जाते हैं। समझ में आ गया? ये क्लास ट्वेल्थ का पांच बहुविकल्प पूछे जाएंगे, लेकिन दोनों अप्लाई कर सकते हो। लेकिन करना क्या है, देखो ध्यान से देखना, सभी जाकर समझ में आएगा। अब की बार दो हज़ार तेईस आपके हाथ में है, लेकिन हाथ में जब ही आएगा जब आप कंप्लीट से वीडियो देखोगे। सबसे पहले देखिए पॉइंट, पॉइंट नंबर एक, पॉइंट नंबर एक क्या कह रहा है, तीन से चार क्वेश्चन बनाने के बाद ऑप्शन भी सेम ही होगा। मान लीजिए आपने तीन से चार क्वेश्चन बना लिया, ध्यान से देखना समझ में आ जाएगा। मान लीजिए आपने तीन से चार क्वेश्चन, एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन आपने बना लिया अच्छे से, और तीनों का आंसर हमारा सेम आ रहा है। सपोज that हमारा बी आ रहा है तो बी को करेंगे, फिर भी दोबारा से बी आ रहा है तो बी को करेंगे, फिर इसको करेंगे तो बी को ही करेंगे, फिर लास्ट का जो है हमारा कंफ्यूजन में है हम कि लास्ट का कौन सा ऑप्शन सही रहेगा, तो हमारा बी ही सही रहेगा। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा सेम क्वेश्चन बी। ये कंपटीशन एग्जाम में बैठते हो तो भी या क्लास टेंथ में बैठते हो तो भी इस प्रकार से, क्योंकि अगला जो है आंसर हमारा बी ही ऑप्शन मिलेंगे। तो इसको आप सर्कल बना करके गोला कर सकते हो अच्छे तरीके से। समझ में आ गया। इसके बाद देखिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है। नेक्स्ट पॉइंट है जिन ऑप्शन का आंसर सबसे बड़ा हो, कोई सा भी हो, जैसे मान लीजिए कोई ऑप्शन आ रहा है, मान लीजिए कि इसका बड़ा ऑप्शन है, जैसे कि एक छोटा ऑप्शन आ गया ए में, फिर इससे बड़ा आ गया, थोड़ा सा इससे बड़ा, फिर इससे थोड़ा बड़ा, और इससे सबसे बड़ा जो आएगा ऑप्शन में सबसे बड़ा वाला जो है तो उसको क्या करेंगे हम, उसी में टिक लगाएंगे, यानी कि वही हमारा आंसर क्या होगा, सही होगा। तो हम उसमें क्या करेंगे, गोला कर देंगे अच्छे तरीके से। समझ में आ गया। लेकिन इस सर्कल को पूरी तरीके से भरना होगा। अगर आप सीबीटी Exam दे रहे हो तो आपको बस टिक लगाना है, ए बी सी में से जो भी आ रहा है उस पर टिक लगा दीजिए, लेकिन सबसे बड़ा वाले क्वेश्चन पर आप टिक लगा सकते हो। देखिए नेक्स्ट पॉइंट है हमारा। नेक्स्ट पॉइंट क्या कह रहा है, मतलब कि जो क्वेश्चन बहुत आसान हो, मतलब कि बहुत ही आसान है, उसका आंसर एक कभी नहीं होगा, ये ध्यान देना। जो भी क्वेश्चन बहुत आसान है, बहुत ही सिंपल है, उसका आंसर जो है ना एक कभी नहीं होता, उसका आंसर बी या सी पक्का होगा। तो आपको क्या करना है, तुक्का भी लगाना है तो बी या सी पर पूरे आंख बंद करके तुक्का लगा सकते हो। जब ना आ रहा है तो अगर आप पढ़ के गए हो और अच्छे तरीके से Exam में आपको पता है कि इसका आंसर कौन सा है, ए है, बी है, सी है, तो आप अच्छे तरीके से बी या सी पर टिक मार सकते हो। जब पता है तो, तो सही सही मार लो, अगर आपको नहीं पता है तो ज़्यादा चांस रहेगा सी पर, सी पर आप लगा सकते हो। लेकिन सी पर लगाएंगे कैसे, तो बहुत अच्छे तरीके से मैं बता देता हूँ, क्योंकि बी और सी मान लीजिए कि 50% ये और ये दोनों में से कौन सा लगाना है टिक, 50-50 50-50 का बन रहा है, हमारा डी नहीं हो रहा है ना हमारा, मतलब ए और डी हमारा कैंसिल हो गया, मतलब ये दोनों तो आना ही नहीं है। अब ये बी और सी आ रहा है, इन दोनों में से 50-50 का चांस बन रहा है, तो हम क्या करेंगे, हमेशा जो है सी पर टिक मार देंगे। समझ में आ गया। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है, ध्यान से देखोगे तो सब कुछ समझ में आ जाएगा। और अब की बार जो है 20% क्लास टेंथ और ट्वेल्थ वाले अच्छे तरीके से उठा लेगा हर सब्जेक्ट में, तो ध्यान से देखोगे तभी समझ में आएगा, अन्यथा समझ में नहीं आने वाला। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट है, जब ऑप्शन में कंफ्यूजन हो तो बी या सी को चुने। देखिए मैंने अभी बताया ना, ऑप्शन में कंफ्यूजन है, 50-50 का चांस बन रहा हो तो क्या करना, बी या सी में से दोनों में से कोई एक टिक मार देना है, यानी कि सर्कल बना देना है आपको, ओ एम आर सीट में सर्कल है इस प्रकार से गोला कर देना है। समझ में आ गया। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, यदि ऑफलाइन यानी कि जो सीबीटी Exam ना दे रहा हो उनमें सभी में क्या करना है, या तो ऐसे आ जाता है इनमें से सभी या इनमें से कोई नहीं, इस प्रकार के आंसर आपके Exam में आता है। तो ज़्यादातर जो है इनमें से सभी, इनमें से सभी वाले पर टिक लगाना है। फिर अगर ज़्यादातर Exam में ऐसे आ जाता है इनमें से कोई नहीं, तो इस पर भी टिक लगाने होते हैं। तो इन दोनों को आप अच्छे से देख लेना ध्यान से, इसी प्रकार के क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं Board Exam में। देखिए फ्रेंड नेक्स्ट पॉइंट है हमारा क्या, जिस ऑप्शन का ज़्यादा बार प्रयोग किए हो, जब अब उसे यूज करने से बचें। मान लीजिए आपने जो है ज़्यादा बार बी बी कर दिया है, बार बार प्रयोग कर दिया है, तो उस ऑप्शन से आपको क्या करना है, बचना है। मान लीजिए आपने बी कर दिया, फिर बी कर दिया, फिर बी कर दिया, बार बार आपने बी कर दिया, तो बी जो है आपको चार बार ही करना है। और इसके बाद नेक्स्ट जो पॉइंट आएगा फिर आपको सी करना है, क्योंकि जो है अगर एक बार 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 बी बी कर दोगे तो फिर आपका फिर तुक्का भी फिट नहीं होगा। आपको क्या करना है, क्रम वाइज करना है, या तो ए ए पहले हमने एक से लेकर के लास्ट तक, या मान लीजिए सीबीटी एग्जाम में बैठे हो तो आपको क्या करना है, एक से लेकर के दस प्रश्न एक जैसे करनी है, फिर उसके बाद दस प्रश्न के बाद बी से लेकर के सी तक स्टार्ट करना, नीचे की ओर ग्यारह से लेकर के फिर हमें करना है तीस तक, अच्छे तरीके से बी बी को कर लेना है ग्यारह से लेकर बीस तक, और बीस के बाद हमें तीस तक करना है, सी सी करना है। ये तो तुक्का का काम हो गया, जो नहीं पढ़ता है, कमजोर स्टूडेंट है उनके लिए। तो अच्छे तरीके से देख लो, सबसे नंबर वन पर आपको लिखना ए ए दस बार कर लेना, फिर दस के बाद ग्यारह के बाद बी बी करना, फिर मतलब बीस के बाद आपको क्या करना है, यानी कि इक्कीस बाईस तेईस जो करना है सी सी करना है, फिर उसके बाद आगे की ओर बढ़ते चले जाना है। क्रम वाइज आपको इसी प्रकार से बढ़ाते जाना है, तब तो आपका जो जो कमजोर स्टूडेंट है उसका भी अच्छे तरीके से साठ परसेंट बनने से कोई नहीं रोक सकता है। तो अच्छे से समझ में आ गया, और ध्यान से देखना तभी जाकर के समझ में आएगा। जिस ऑप्शन में ज़्यादा बार प्रयोग किए हो अब उसे यूज करने से बचना है, यानी कि जो ऑप्शन आपने बार बार प्रयोग कर लिया, बी भी आपने बार बार प्रयोग किया है, इस ऑप्शन को फिर आप क्या करोगे, छोड़ देना है। अब देखिए नेक्स्ट की ओर ले चलता हूँ और आपको स्टेप बाय स्टेप सब कुछ दिखा रहा हूँ, तो ध्यान से देखना तभी जाकर के आपको समझ में आएगा, पॉइंट टू पॉइंट बता रहा हूँ, ठीक है। देखिए फ्रेंड नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्या है, नेक्स्ट पॉइंट है जब सिर्फ दो ऑप्शन पर कंफ्यूजन हो तो जरूर तुक्का लगाओ। जब मान लीजिए कि आपको ज़्यादातर ऑप्शन बी और सी, मतलब कि सी व बी पर आपको पक्का यकीन है कि ये फिफ्टी फिफ्टी चांस बन रहा है, तो दोनों में से किस पर तुक्का लगाओ, तो या तो आप बी पर लगा सकते हो या पर सी पर लगा सकते हो। तो आपको क्या करना है, मैं सजेस्ट करता हूँ ज़्यादातर या तो सी पर लगा दो टिक या बी पर लगा दो, आप किसी पर भी आप लगा सकते हो तुक्का, ठीक है, तो आपका चांस बन जाएगा। मान लीजिए आपको लग रहा है कि सी वाला सही है तो सी पर लगा दो, आपको लग रहा है कि बी वाला है तो बी पर लगा सकते हो टिक। आपको समझ में आ गया ये। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है, नेक्स्ट पॉइंट है जिन्हें कुछ नहीं आता वह लगातार दस क्वेश्चन पर किसी एक ऑप्शन को चुने, ठीक है। मान लीजिए कि आप सीबीटी एग्जाम दे रहे हो, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम है, आप सीबीटी एग्जाम दे रहे हो, लेकिन उसका जो है आपने कुछ तैयारी नहीं किया और जा रहे हो आप एग्जाम देने, आपके पास निगेटिव मार्किंग उसमें दिया ही नहीं है बिल्कुल। एग्जाम में आपको पहले ही नोटिफिकेशन मिल चुका है कि एग्जाम में निगेटिव मार्किंग है ही नहीं, तो आपको कैसे करना है और कैसे पास करना है, कैसे क्वालिफाई करना है, कैसे क्लियर करना है, वो मैं बता रहा हूँ, ध्यान से देखोगे तभी समझ में आ जाएगा। तो मैंने अभी बताया है आपको, जैसे कि इस प्रकार के प्रश्न जो है आपको हर बार एग्जाम में पूछ लेंगे। जैसे कि मान लीजिए कि आपने ए ए कितने बार कर दिया, दस बार, तो दस बार तो आपको ए ए करना है, ए ए कितने बार करनी है, दस बार, फिर दस के बाद आपको बी कितनी बार करनी है, उसके बाद आपको 10 के बाद 11 से लेकर के 20 तक आपको कितने बार करनी है, बी को, फिर मतलब 10-10 का गैप हो जाएगा, फिर सी को कितनी बार करनी है, फिर उसके बाद 30, मतलब कि 10-10 का पेयर बन रहा है बीच में, तो मतलब 10-10 क्वेश्चन को ना लगातार करते जाना है, तब जाकर के आपका जो 60% अच्छे तरीके से बिना पढ़े, बिना कुछ किए, बिना कुछ सीखे आप अच्छे तरीके से 60% ला सकते हो। और कोई भी कॉलेज ऐसा नहीं है जहां पर आपका नंबर नहीं आएगा अगर इस प्रकार से तुक्का लगाते हो तो, ठीक है। और नेक्स्ट पॉइंट देखिए, नेक्स्ट पॉइंट क्या है, अच्छे से देखना, समझ में सब कुछ आ जाएगा। देखिए फ्रेंड, नेक्स्ट हमारा पॉइंट क्या है, क्लास ट्वेल्थ या क्लास टेंथ या आप ऑनलाइन Exam गवर्नमेंट की कोई सा भी दे रहे हो तो आपको काम क्या करना है। सबसे पहले देखिए, हिंदी हो, इंग्लिश हो, मैथ हो, साइंस हो, फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, बायो हो या आर्ट्स साइड हो या कॉमर्स हो, ईटीसी यानी इत्यादि कोई सा भी सब्जेक्ट हो, आप कोई सा भी सब्जेक्ट से पढ़ाई कर रहे हो, जीके हो, जीएस हो, कोई सा भी हो, सारे सब्जेक्ट को मैं क्लियर कर रहा हूँ, ध्यान से देखोगे तभी समझ में आएगा। देखिए सबसे पहले मैंने ले लिया मैथ का, तो मैथ में आपको क्या करना है, जितना कठिन सवाल ऑप्शन ए को ही चुने, मतलब जितना कठिन सवाल होगा ना उतना ही ज़्यादा ए का चांस बढ़ जाता है टिक लगाने के लिए। समझ में आया? ए को सर्कल को हमें क्या करना है, गोला कर देना है और ए पर ही टिक लगाना आपको सीबीटी Exam दे रहे हैं तो ठीक है। जितना कठिन सवाल उतना ही ज़्यादा चुने ए को, समझ में आ गया। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट क्या है, अगला है हमारा अलग अलग ऑप्शन को निकालो। मान लीजिए कि आपके Exam में देखिए, इसका एग्जाम्पल मैं आपको दिखा देता हूं, तो इसका एग्जाम्पल आप नीचे देख सकते हैं, ये रहा इसका एग्जाम्पल, ठीक। मान लीजिए कि यहाँ पर आ गया इस प्रकार से बहुत सारे संख्या है। अब इसको हमें क्या करना, ऑप्शन भी मैंने लिख लिया है A B C D, option मैंने लिख लिया है। इस प्रकार का Exam में प्रश्न पूछे जाते हैं, लेकिन ये हमारा क्या है, जितना कठिन सवाल है, मतलब कठिन लग रहा है मल्टीप्लाई करने पर और ज़्यादा कैलकुलेशन भी किया गया है, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, ए हो जाएगा। एक का मतलब इसका आंसर एक होगा, ठीक है। आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, ध्यान से देखना, सब कुछ समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, अगला ऑप्शन को निकालो, मतलब कि अलग ऑप्शन को निकाल लेना है। मान लीजिए चार ऑप्शन है आपके पास, ए दे दिया, बी दे दिया, सी दे दिया, डी दे दिया, तो चार ऑप्शन में से सबसे अलग कौन सा दिख रहा है, तो सबसे अलग तो हमारा ये 205 ही दिख रहा है ना, तो इसको क्या करेंगे, हमने अलग कर लिया। अलग करने के बाद अब ए बी ये तो है ही नहीं हमारा ऑप्शन में सही, ठीक। अगर सबसे अलग है तो ये ऑप्शन में कभी हो ही नहीं सकता इसका आंसर। आपको देखना क्या है, किसको, ए बी सी को देखना है। तो इन दोनों में से क्या करना है, आपने अगर यदि पढ़ के गए हो, आपने तैयारी किया है, तो आपको लगता है कि हमें ऑप्शन जो ए सही है तो ए पर टिक मारना, अगर आपको लगता है ए सही नहीं है तो बी और सी में से किसी एक पर टिक मार देना है, तुक्का लगा देना है। समझ में आ गया? ये पॉइंट बहुत ही अच्छा पॉइंट है और अच्छे से समझोगे तभी जाकर के समझ में आएगा, सब कुछ समझ में आ जाएगा अगर इस चीज़ को फॉलो करते हो तो। देखिए फ्रेंड, नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारा, सबसे पहले देखिए ज़्यादा कैलकुलेटिव यानी सवाल का आंसर ए ही होता है, मतलब कि ज़्यादा कठिन सवाल है, कैलकुलेट है, मतलब ज़्यादा कैलकुलेट करना है, बहुत ज़्यादा गुना करना है, बहुत ज़्यादा मतलब कि इंटू करना है या बहुत ही ज़्यादा डिवाइड करना है, इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं Exam में। सीबीटी Exam हो या आप Board Exam दे रहे हो तो दोनों में आपसे पूछा जाएगा। तो आपका ऑप्शन कैसे पता चलेगा कि ये ही है? ए आपको पता चलेगा जब ज़्यादा कैलकुलेटिव सवाल हो, मतलब ज़्यादा उसमें क्या हो गया हो, मल्टीप्लाई हो गया हो या ज़्यादा डिवाइड हो गया हो या ज़्यादा ऐड हो गया हो, तो उसका आंसर जो है हमेशा ए वाले ही ऑप्शन को चुने। तो देखिए ज़्यादातर हमने इस प्रकार से एग्जाम्पल आपको बताया था और यही एग्जाम्पल यहाँ पर भी अप्लाई हो जाता है। तो ए पर क्या करेंगे, टिक मार देंगे। समझ में आ गया। नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारा? नेक्स्ट पॉइंट है हमारा डिजिट वाले कैलकुलेटिव सवाल का आंसर हमेशा एक और जीरो होता है। मतलब डिजिट वाले, डिजिट वाले का मतलब होता है अंक वाले जो सवाल होगा। मान लीजिए कि आपका अंक में आंसर एक दो जीरो तीन चार पाँच इस प्रकार के प्रश्न का आंसर है ए बी सी डी करके। जैसे मान लीजिए ए का मान हो गया, मतलब ए बी सी डी इस प्रकार का प्रश्न है, तो मान लीजिए जीरो एक जीरो अनंत, यानी कि नौ कर दिया हमने, अनंत कर दिया। तो इन चारों ऑप्शन में से कौन सा सही होगा? तो यहाँ ज़्यादा कैलकुलेटिव यानी कि कैलकुलेट किया होगा सवाल में, तो उसका आंसर हमेशा जीरो या एक होगा। तो ज़्यादा चांस जो मारना ना, आपको मारना है एक नंबर पर, ठीक है, यानी कि ये वाला जो है आपका आंसर सही जाएगा एक नंबर को, ठीक, कंप्लीट आ गया समझ में। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट क्या है, ऑप्शन को क्वेश्चन में पुट करके आंसर को निकाले। मान लीजिए कहीं कहीं पर आपके सवाल में ऐसा भी आ जाता है, आपके आंसर में ही आपका आंसर के क्वेश्चन का हल होता है। मतलब जो आंसर आपको दिया गया है, ए का मान, बी का मान, सी का मान, डी का मान अगर दिया गया है, तो इस ऑप्शन को क्या करेंगे, एक दो तीन चार इस प्रकार से दिया है ऑप्शन में, तो आपको क्या करना है, ये वाला जो है सवाल में ही अप्लाई करना है। एक बार इसको अप्लाई करना है, एक बार इसको, एक बार इसको, और अप्लाई करके देखना है, अगर सही आ रहा है सवाल तो उसी पर हम टिक लगा देंगे। समझ में आ गया। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, बहुत आसान क्वेश्चन का आंसर ए नहीं होता। मतलब जितना आसान क्वेश्चन है उतना ही उसका आंसर ए नहीं होगा। मतलब ए पर टिक नहीं लगाना है आपको, ज़्यादातर किस पर करना है, बी और सी पर। बिना देखे बिना कुछ सोचे कर सकते हो, बी और सी पर तुक्का लगा सकते हो। ये कुछ समझ में आ गया। सारे क्वेश्चन मुझे लग रहा है कि आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब आपको एक और पॉइंट बता रहा हूँ जो कि ध्यान से देखना, सब कुछ समझ में आ जाएगा। देखिए फ्रेंड, मैंने यहाँ पर लिख दिया, पूरी जानकारी मैंने वीडियो में दे दिया है और आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अब देखिए यहाँ पर मैंने रूल लिखा है, मतलब कि रूल नंबर एक में सबसे पहले तो आपको सबसे इंपॉर्टेंट ज़्यादा चीज़ है काला पेन और नीला पेन आपको लेकर के ही जाने है Exam में, अन्यथा आपको जो है कभी-कभी प्रवेश भी नहीं करने देता है। तो आपको ये चीज़ करना है। और साथ ही साथ आपको Exam में लेकर के क्या जाना है, एंट्री पास यानी एडमिट कार्ड आपके पास होना भी अनिवार्य है। अगर एडमिट कार्ड अगर आपका खो गया है, हमेशा दो निकाल करके ले जाइए, एक अपने पास रखिए और एक अपने घर पर ले जाइए, घर पर रख दीजिए। दो एडमिट कार्ड आपके पास होना चाहिए, साथ ही साथ फोटो भी होना चाहिए। इस प्रकार के Exam के लिए ऑनलाइन सीबीटी Exam दे रहे हो तो अब देखिए, या ओएमआर बेस आता है Exam, ऑफलाइन भी आ जाता है, तो आपको ये चीज़ भी लेना लेकर के जाना है। देखिए आपको सबसे पहले ऑब्जेक्टिव प्रश्न और एक निश्चित समय दिया जाता है। मान लीजिए क्लास टेंथ में हो तो और क्लास ट्वेल्थ में हो तो दोनों के लिए इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे। तो आपको देखना है क्लास टेंथ में जो कि बीस बीस नंबर एक सब्जेक्ट में आएगा, फ्री का मिलेगा। तो आपको क्या करना है, जैसे देखिए O M R, O, O M R base question आएगा, ऑफलाइन Exam होगा जो कि क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ दोनों का होता है। अब देखिए यहाँ पर करना क्या है, प्रश्न नंबर एक यहाँ पर लिखा रहेगा option A B C D है। तो आपको क्या करना है, जो लग रहा है कि हमारा ऑप्शन सी आ रहा है यानी कि सी हमारा सही है, तो इसको पूरी तरह से गोला करना है, ना कि आपने इस प्रकार से कर दिया। जैसे गोला ये सी वाला हमारा पार्ट है, आपने कर दिया यहाँ पर आधा कर दिया गोला और आधा आपने छोड़ दिया, तो आपका Exam, एग्जामिनर क्या करेंगे, इसको चेक नहीं करेंगे और इसको जो मतलब कि इन मतलब इसको चेक नहीं करेंगे और आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे, पूरा फुल मार्क्स नहीं मिलेगा, फिर कुछ भी नहीं मिलेगा। अगर आपने पूरा पूरा गोला कर दिया तब तो फुल मार्क्स मिल जाता है, लेकिन आपने आधा कर दिया तो आपका मार्क्स कट जाएगा। इसके बाद आपने मान लीजिए कि ये कर दिया आपने एक गोला, पूरी तरीके से गोला नहीं हुआ, आधा बाहर निकाल दिए और आधा अंदर कर दिया, तो भी ये पूरी तरह का सही नहीं है, ये कट जाएगा, आपका मार्क्स जो है एग्जामिनर क्या करेंगे, काट लेंगे। आपको इस सर्कल के अंदर ही आपको क्या करना है, गोला बढ़िया तरीके से खींच खींच के कर लेनी है, पूरे काले कर देना है, नीले पेन या ब्लू पेन से, जो जो भी पेन आपको इन वहाँ पर बताते हैं करने के लिए उसी पेन को यूज करना है, ठीक है। समझ में आ गया, तब जा कर के आपका जो फुल मार्क्स आएगा। ये पूरा क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा तो जल्दी से जा कर के क्या करना, अगर आप वीडियो में नए हो तो जल्दी से जा कर के चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, then अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर लेना और एक लाइक कर देना और एक कमेंट कर देना ज़्यादा से ज़्यादा। और क्या करना, एक साथ मतलब कि कमेंट भी ऐसा कीजिए, अच्छा अच्छा कमेंट कीजिए, क्योंकि एक भाई ने मुझसे पूछा था कि सर बताइए काला पेन आपने तो ब्लैक पेन और ब्लू पेन से लिखते नहीं हो, आप लिख रहते हो रेड से और ये नीले ब्लू से, इस प्रकार से, तो हमें दिक्कत होगी। मैंने कि चलो कोई दिक्कत नहीं, फिर मैंने उनको बता दिया इस चीज़ के बारे में, काला और नीला पेन आपको लेकर के ही जाना है हर Exam में। समझ में आ गया। चलिए इसी के साथ वीडियो समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thanks for watching.